नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं royal Kissan और मैं हूं आपका दोस्त शिवराज सिंह। जैसा कि हमारे क्षेत्र में सोयाबीन का श्री गणेश हो चुका है, इसके बारे में आज बात करेंगे सही। साथ ही हम वीडियो के अंत में बात करेंगे लहसुन की समीक्षा कि लहसुन के वर्तमान में क्या बाजार चल रहे हैं और आने वाले समय में क्या रुझान है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। हमारे गांव अड़मालिया मल्लागढ़ तहसील में और किसानों में काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है और इसी के साथ ही सभी किसान साथियों को बोवनी के इस महापर्व की ढेर सारी बधाई, ढेर सारी शुभकामनाएं। और भगवान श्री सांवलिया सेठ जी से यही प्रार्थना करते हैं, ये जो खुशी आज सोयाबीन बोते समय में हो रही है, ये हर समय हमारे लबों पर रहे हैं। लगभग छः इंच बारिश हुई है और अच्छा मौसम खुला हुआ है और हल्की हल्की हवा चल रही है। तो इसके साथ ही पूरे क्षेत्र में, मल्लागढ़ क्षेत्र की अगर बात करते हैं तो कल से ही बुआई का श्री गणेश हो चुका है, किसान साथी बो रहे हैं। और हल्का फुल्का जैसे कि हमारे क्षेत्र में गर्मी की जो फसल बोते हैं खरबूजा का बीज, तो वो इस साल थोड़ा सा लेट बुआई हुई थी। एक अप्रैल दस अप्रैल तक भी किसानों ने उसकी बुआई करी थी। तो उसके परिणाम स्वरूप आप देख सकते हैं टायरों पर ये मिट्टी लगने का कारण भी यही है, क्योंकि खेत की जो जुताई हुई थी किसान मित्रों, ये प्लाऊ का खेत। आइए किसान मित्रों एक नज़र डाल लेते हैं लहसुन बाज़ार पर। जैसा कि वीडियो तो बनाया है तो जान लेते हैं हमारे क्या विचार है, लहसुन बाज़ार वर्तमान में क्या चल रहे हैं और आगे क्या रह सकते हैं, व्यापारियों से जो हमारी बातें होती हैं। और साथ ही कमेंट बॉक्स में आप ये भी लिखिएगा, हम जो अब थोड़ी सी सीरीज चला दी हमने व्यापारियों से, हम जो इंटरव्यू ले रहे हैं समय समय पर, तो वो कैसा आपको प्रॉफिट दे रहा है, वो एक अच्छा हमारा प्रयास है या नहीं, आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। तो लहसुन बाज़ार की वर्तमान में बात करते हैं तो बहुत ही आश्चर्यचकित बाज़ार है, बहुत ही दिल को खुशी देने वाला बाज़ार है, क्योंकि किसानों से हम बात करते हैं बहुत ही खुश होकर वो हमसे मिलते हैं। आइए शिवराज जी, बहुत बहुत धन्यवाद, हम आपकी वीडियो देखते हैं। तो ये खुद से तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, ये किसान मित्र हमें बोलते हैं। बाकी बाज़ारों की अगर बात कर लेते हैं, जैसा कि आप रोज़ाना वीडियो देखते ही हैं, तो हम एक मोटी मोटी बात करते हैं तो जो छर्री साइज होती है लहसुन में, सबसे छोटी साइज छर्री साइज को बोला जाता है, उसे छोटी भूंगी भी होती है। बाकी हम छर्री साइज की अगर बात करते हैं तो कल के बाज़ारों की बात करते हैं या इससे शुक्रवार गुरुवार के बाज़ारों की बात करते हैं तो किसान मित्रों वो चौवालीस सौ पैंतालीस सौ और कुछ एक जो बढ़िया छर्री साइज होती है, जो अच्छी फिनिशिंग वाली होती है, वो पाँच हज़ार रुपये प्रति कुंटल के हिसाब से भी बिका है। वहीं मीडियम साइज़ की बात करते हैं तो पचपन सौ, सत्तावन सौ, अट्ठावन सौ रुपये वो बिका है। साथ ही जो अच्छी फिनिशिंग होती है, अच्छी वाइटनेस होती है, वो क्वालिटियाँ छः हज़ार बासठ सौ तक भी मीडियम साइज बिक रही है किसान साथियों। वहीं मीडियम साइज़ से एक बड़ी साइज़ आती है पूना लड्डू, जिसे बड़ी मीडियम भी कहा जाता है अधिकांश। बाकी पूना लड्डू साइज़ की अगर बात करते हैं किसान साथियों, तो पूना लड्डू बिक रही है पैंसठ सौ रुपये से लगाकर बहत्तर सौ रुपये तक। उसके बाद की जो साइज़ आती है लड्डू साइज़, और अधिकांश किसान मित्रों के जो साइज़ होती है वो लड्डू साइज़ ही होती हैं। और लड्डू साइज़ एक जैसी साइज़ तो आठ हज़ार पिचासी, और जिसमें वाइटनेस अच्छी होती है, जिसमें अच्छी फिनिशिंग होती है, तो वह नौ हज़ार भी लड्डू साइज़ बिक रही है। अब जो बड़ी साइज़ आ जाती है निकल के पूना लड्डू, पूना लड्डू और एक्स्ट्रा पूना लड्डू जो साइज़ आ जाती है एक्स्ट्रा, तो उनकी अगर बात करते हैं तो वो दस हज़ार की रेंज में बड़ी साइज़ है जो बिक रही है। अब बात कर लेते हैं बॉक्स क्वालिटियाँ। तो बॉक्स क्वालिटियाँ के अधिकांश जो लोट है किसान, जो दस हज़ार रुपये की रेंज में बिक रहे हैं अधिकांश लोट। जैसे कि बात कर ले तो ऊपर में बॉक्स क्वालिटी कहाँ तक बिक रही है, तो Pipliya mandi में अभी वर्तमान स्थिति में तेरह हज़ार चौदह हज़ार ऊपर में लोट बिकते हैं, जो कि अच्छे वीआईपी लोट होते हैं किसान मित्रों, जिनमें अच्छी वाइटनेस होती है और अच्छी फिनिशिंग होती है, वो चौदह हज़ार तेरह हज़ार बिकते हैं। बाकी जो बारह हज़ार की जो रेंज है किसान मित्रों रोज़ बिक रही है, ऐसी क्वालिटी आ रही है जिसमें थोड़ी सी बड़ी साइज होती है, वाइटनेस ठीक ठाक होती है और बॉक्स क्वालिटी होती है, वो बारह हज़ार रुपये बिक रही है। और मैंने जैसे कि आपको बता ही दिया है कि अधिकांश जो क्वालिटी है वो दस हज़ार रुपये की रेंज में बॉक्स बिक रहे हैं। तो एक अच्छा बाज़ार वर्तमान स्थिति में देखने को मिल रहा है। तो जैसे कि हमने जो श्रेणी चलाई थी व्यापारियों से बात करने की, जो हमने व्यापारियों से बात करी है किसान मित्रों, तो उनका रुझान तेज़ी की ओर ही है कि हाँ बाज़ार अच्छे चलेंगे, बाज़ार में आवक अब कम होगी और लेवाली बढ़ेगी, लेवाली बढ़ेगी तो बाज़ार उठेगा। अभी वर्तमान स्थिति में सामान्य आवक से भी काफ़ी कम आवक देखने को मिल रही है। अपन Pipliya mandi की बात करते हैं, तीन हज़ार पैंतीस सौ की आवक अभी पिछले दिनों में हमें देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं ये जो आवक है नीमच में भी कम है, मंदसौर में भी कम है। तो एक कारण तो बारिश भी है आवक कम होने का, और दूसरा कारण सबसे बड़ा ये है कि किसानों ने इस साल लहसुन को पचास परसेंट से भी ज़्यादा मार्केट में निकाल दिया है, क्योंकि दो सालों से जो किसान घाटा खा रहे थे उस घाटे की पूर्ति के लिए जो स्टार्टिंग में जो बाज़ार खुले थे पैंतीस सौ, पैंतालीस सौ, पचपन सौ, पैंसठ सौ रुपये जब उस टाइम बिक रहे थे, उस टाइम किसानों ने अपना अधिकांश माल बाज़ार में लाए थे और माल को निकाल दिया है। अब किसानों के पास जो माल बचा है वो आ, किसानों से जो हम चर्चा करते हैं, जो किसान हमें बताते हैं कि हमारे क्षेत्र में अब चालीस परसेंट पैंतालीस परसेंट माल ही बचा होगा, क्योंकि हमने माल को निकाल दिया है और धीरे धीरे निकाल भी रहे हैं। जैसा कि अब एक चीज़ आती है स्टॉक, इस साल लहसुन का स्टॉक भी बहुत हुआ है। अब स्टॉक वाले भी बाज़ार को बहुत प्रभावित करेंगे कि स्टॉक वाले अगर एकदम से अगर मार्केट में अपनी लहसुन को लेकर आते हैं तो बाज़ार वहाँ से थोड़ा बहुत गिरने की संभावना है। बाकी स्टॉक वाले भी माल को धीरे धीरे निकाल रहे हैं और धीरे धीरे ही माल को निकालते रहना चाहिए। बाकी कैसी लगी ये जानकारी, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को अधिक से अधिक किसान साथियों में शेयर जरूर करिए। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।